हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं लगभग लगभग छः से सात इंपॉर्टेंट स्टॉक्स, उनसे जुड़ी इंपॉर्टेंट बातें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे BSE लिमिटेड के साथ एकदम धमाकेदार परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। जैसे ही हमारा इंडेक्स भी बहुत अच्छा यहाँ पे कर रहा है, सेंसेक्स अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस दे रहा है, ठीक है। काफ़ी सारी कंपनियां हम लोग को बाजार में लिस्ट होती हुई देखने को मिले, काफ़ी ज़्यादा लोग हम लोग को ट्रेडिंग करते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो इन कंपनीज को काफ़ी अच्छा फ़ायदा इसका मिलता ही मिलता है। और इसलिए आप देख सकते हैं BSE का अभी आज के दिन का भी परफॉर्मेंस बहुत शानदार है। हाँ, कभी तेज़ी आएगी, मंदी आएगी, वो मार्केट में चलता रहता है, वो हमारे हाथ में नहीं है। बट ओवरऑल आप देख सकते हैं छः छः महीने में कंपनी ने डबल ट्रिपल रिटर्न दे दिए। पाँच पाँच साल की बात करें तो हज़ार परसेंट के रिटर्न, एंड बीच में डिप्स भी आए थे जब बाजार भी गिरा था तो ये भी गिरे थे। सो ओवरऑल आप देख सकते हैं काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को मिला है। और इनके आने वाले जितने भी नंबर्स रहेंगे सबसे अगर देखा गया तो काफ़ी ज़्यादा हायर एक्सपेक्टेशन देखने को यहाँ पे मिल जाएगी, क्योंकि बीच में जो फीस भी थी इनकी वो भी इन्होंने यहाँ पे इंक्रीज़ कर दी थी। तो इसी चीज़ के चलते हम यहाँ पे कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस BSE लिमिटेड को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो एवेन्यू सुपरमार्ट, DMart, DMart तो बड़ी कंपनी है, ढाई लाख करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। आज के दिन चलो ठीक है, अच्छी बात है, तीन सवा तीन परसेंट यहाँ पे भागा है। बट इसका अगर नेट परफॉर्मेंस अगर हम लोग देखें तो गिरावट में ही हम लोग को ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। पिछले एक महीने में डाउन है, छः महीने में भी अगर हम लोग देखें तो एक ही रेंज में हम लोग को ज़्यादातर करते इसका परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। साल भर के भी अगर हम लोग बात करें तो ज़्यादा नहीं, एफडी जितना ही सात सवा सात परसेंट का ही रिटर्न हम लोग को देखने को मिल रहा है। एकदम एक्सट्रीमली तेज़ी भी नहीं, एकदम एक्सट्रीमली गिरावट भी नहीं, एक ही रेंज में हम लोग को काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो DMart तो अभी ये कंपनी काफ़ी बड़ी यहाँ पे बन चुकी है, ढाई लाख करोड़ का मार्केट कैप है, ब्लू चिप है स्ट्रेट अवे, ठीक है। एफ एन ओ में अगर आ जाता है भविष्य में तो ये इंडेक्स लेवल पे भी मतलब निफ्टी फिफ्टी में भी ईजिली ईजिली ऐड यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। तो वो एक क्राइटेरिया भविष्य में देखना पड़ेगा, एफ एन ओ में आते हैं नहीं आते हैं करके। सो देखा गया तो बेसिकली इस कंपनी से अभी जो उम्मीद रहती है वो इतना ही रहता है भाई, पाँच साल में डबल करके दो, उससे ज़्यादा दिया तो अच्छी बात है। बट हाँ, ब्लू चिप बनने के बाद इतना ही हम इनसे यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। कंपनी का ओवरऑल परफॉर्मेंस भी एवरेज ही हम लोग को देखने, एवरेज मतलब क्या, जो बड़ी ब्लू चिप कंपनी होती है जिस प्रकार से ग्रोथ होनी चाहिए वैसे हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ठीक है, आज के दिन हम कह सकते हैं तीन सवा तीन परसेंट भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। हाँ, ये पीटी करने के लिए काफ़ी लोग पूछते हैं पोजिशनल ट्रेड के हिसाब से, तो एक डिसेंट कंपनी नजर यहाँ पे आ जाती है। बट आपको वो बेसिक रूल पता होनी चाहिए। काफ़ी सारे लोग ब्लाइंडली कुछ भी पीटी करने के लिए जाते हैं बट उनके बेसिक्स ही वीक होते हैं तो फिर वो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। बेसिक क्या रहता है कि भाई आप जो पैसा एफडी में रखते हो, ठीक है, जितना आपको रिटर्न यहाँ पे मिलना चाहिए एफडी में उससे तो अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे बन जाते हैं, ठीक है। पोस्ट टैक्स रिटर्न्स की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, तो उस हिसाब से मैं इन चीज़ों को यहाँ पे कंसिडर करता हूँ। ये कोई एकदम सुपर डुपर रिटर्न्स मैं अभी एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ इन कंपनी से, बिकॉज अभी ये ब्लू चिप बन चुकी है। एक जो छोटी कंपनी होती है, micro cap, mid cap, small cap, ठीक है, जब वो बहुत बड़ी बन जाती है, ब्लू चिप बन जाती है, फिर उसका वो जो क्राइटेरिया रहेगा वो एक एवरेज रिटर्न ही रहता है। इसका बेस्ट एग्जांपल टाटा कंज्यूमर भी हम लोग पहले कवर करते थे। टाटा कंज्यूमर भी देखा गया तो मिड साइज की कंपनी थी, बहुत शानदार कंपनी थी, अभी ब्लू चिप बन गई, तो वहाँ पे भी जो हमारा एक्सपेक्टेशन होता है वो पाँच साल में डबल के हिसाब से होता है। सो किस क्राइटेरिया में वो कंपनी आती है वो हम लोग को थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। देन बात करेंगे टाटा मोटर। यस, टाटा मोटर की अगर हम लोग बात करेंगे, ये ब्लू चिप तो है, बट यस यहाँ पे एक एक्स्ट्रा चीज़ लग जाती है, कौन सी?
ग्रोथ। एंड ग्रोथ कैसी आ गई? सिर्फ एक ही सेगमेंट के चलते, इलेक्ट्रिक व्हीकल। अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल हटा दो, वो पेट्रोल डीजल वाला, वहाँ पे कोई ग्रोथ नहीं है, वहाँ पे वो पुराना ही बिजनेस जो चल रहा है। एंड इनफैक्ट वहाँ पे तो डाउनवर्ड ही हम लोग को चीज़ें जाती हुई देखने को मिलेगी भविष्य में। सो इलेक्ट्रिक व्हीकल ही एक ग्रोथ ओरिएंटेड सेगमेंट है। एंड इसमें आप देख सकते हैं टाटा मोटर का परफॉर्मेंस एकदम कमाल का देखने को मिला। अभी ये बहुत ही कंफर्टेबली मारुति के आगे यहाँ पे जा चुका है। कल के दिन हम लोगों ने देखा था उससे और भी अच्छा मार्केट कैप इनका रेज हो चुका है, तीन परसेंट की जंप आज के दिन भी देखने को मिल चुके हैं। एंड डेली अगर आप चेक करोगे, यस, नया नया जो कंपनी का हाई हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, वो कंपनी का फिफ्टी टू वीक भी के साथ साथ ऑल टाइम हाई भी हम लोग को लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस अभी आप देख सकते हैं कंपनी का आज का हाई, यही कंपनी का फिफ्टी टू वीक भी हाई है। अगर मैं आपको दिखा दूँ तो ये देखिए, सेम चीज़ें आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। और बहुत ही साइलेंटली कंपनी आगे बढ़ रही है, पाँच दिन में दस, महीने भर में ग्यारह बारह, छः महीने में थर्टी सेवन, साल भर में नाइन्टी एट, पाँच साल में थ्री एटी सेवन। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है। अभी रिटर्न देखकर जो इसमें निवेश करेगा भाई उसको तो भगवान बचाए। जिसको बिजनेस बिजनेस की समझ है वो प्रॉपरली यहाँ पे समझ में आ जाएगा उसको कि अगर जाना है तो क्यों जाना है, अगर जाना है तो कितना टाइम और रुकना है यहाँ पे पड़ेगा करके, इसमें रिस्क क्या है, रिवॉर्ड क्या है, तो सारी चीज़ समझ में यहाँ पे आ जाती है। एनीवेज, तेज़ी के पीछे का रीज़न वापस दोस्तों टाटा मोटर ने क्या कर दिया, अपने गाड़ियों के दाम यहाँ पे बढ़ा दिए हैं। तो जितना ये गाड़ियों के दाम बढ़ाएंगे उतना ही हम कह सकते हैं कंपनी के रिजल्ट यहाँ पे इंप्रूव यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। एंड देखा गया तो जो कॉम्पिटिटर होते हैं वो भी गाड़ियों के दाम बढ़ाते हैं, बिकॉज इन्फ्लेशन के साथ बीट करना है। आप गाड़ी ज़्यादा बेचने के चलते सस्ते दाम में चले जाओगे तो आप अच्छे, मतलब बोलते हैं ना, ज़्यादा यूनिट्स बेचने के बावजूद आप घाटे में चले जाओगे, या फिर आप कह सकते हैं आपका ग्रोथ ज़्यादा नहीं होगा। तो इसलिए इन कंपनीज को ये सारी चीज़ें करनी यहाँ पे पड़ती हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो KPIT technology एकदम दमदार परफॉर्मेंस रहा है। इनके ऊपर जो एक लटकती हुई तलवार थी वो यही था कि इनके नंबर कैसे आएंगे। नंबर्स तो काफ़ी अच्छे रहे, लॉन्ग टर्म के लिए तो नंबर इनके अच्छे रहेंगे, बट शॉर्ट टर्म वालों को भी उन्होंने यहाँ पे बीट कर दिया, जो कि हम लोग डेटा देखते हैं। इसके पहले भी कंपनी ने शॉर्ट टर्म को बीट किया था एंड इस वक्त भी कंपनी ने शॉर्ट टर्म के, शॉर्ट टर्म मतलब जो अनुमान रहता है, एस्टिमेट जो रहते हैं, जो शॉर्ट टर्म वाले दाव लगाते हैं, उनको भी उन्होंने यहाँ पे हम कह सकते हैं उन नंबर्स दिखाकर सेटिस्फाई यहाँ पे ज़रूर किया है। एंड इसी चीज़ का रिजल्ट है दोस्तों कि KPIT Tech में ज़बरदस्त हम लोग को बाइंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आपको इस चीज़ से ज़्यादा कोई फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ेगा, क्योंकि कभी तेज़ी है तो कभी मंदी भी आएगी, ये भी पॉइंट आपको पता है यहाँ पे होना चाहिए। एंड इसके पहले भी KPIT Tech अगर आप पाँच साल का डेटा देखोगे तो यहाँ पे बीच में चालीस परसेंट तो वैसे यहाँ पे गिरा था। तो ये चक्र तो चलता ही रहता है, ये इससे कोई भी स्टॉक बचेगा नहीं, हर किसी स्टॉक को इस फेज से यहाँ पे गुजर रही है। प्रोवाइडेड एक ही चीज़ देखनी है कि जब भी गिरेगा, बड़ा गिरावट होगा, तब चेक कर लेना कि भाई कंपनी फंडामेंटली तो मजबूत है ना, कोई ऐसा तो डैमेज नहीं हुआ है ना कि कंपनी आगे ही नहीं बढ़ पाएगी करके। अगर एक नॉर्मल करेक्शन रहेगा, हेल्दी करेक्शन रहेगा, then it's fine, absolutely fine. हाँ, अगर कुछ गड़बड़ी है कि भाई कि कंपनी आगे चल ही नहीं पाएगी, ठीक है, गाड़ी का टायर ही पंक्चर हो गया करके, तो फिर गाड़ी चलना मुश्किल हो जाएगा, तो फिर हम कॉल ले सकते हैं कि भाई रुकना है कि नहीं रुकना है करके। इतना सिंपल होता है दोस्तों, दैट्स इट. बट अगर हम ये देखेंगे कि ठीक है आज पंद्रह सौ है, कल अगर ये पंद्रह सौ का मान लीजिए हज़ार हो गया तो क्या एग्जिट कर ले करके, ऐसा नहीं होता है भाई। चेक करना पड़ेगा वो पंद्रह सौ का हज़ार क्यों हुआ है। अगर जस्ट एक नॉर्मल सेल ऑफ हुआ है देन स्टिल आप चाहो तो लंबी अवधि में निवेश अपना कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो एवरेज भी कर सकते हो, डिपेंड करता है कि आप उस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट करते हो कि नहीं, मैनेजमेंट के ऊपर ट्रस्ट करते हो नहीं, वो मल्टीपल फैक्टर्स देखने पड़ेंगे। सिर्फ स्टॉक नीचे आया इसलिए एग्जिट करना ये बेवकूफ़ी वाली बात यहाँ पे रहती है, ठीक है। ओवरऑल अगर हम लोग कहें तो कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा ही देखने को मिला। एंड KPIT Tech का ऐसा परफॉर्मेंस देख के टाटा टेक्नोलॉजी की हालत खराब हो रही है, धीमे धीमे करके एक एक परसेंट डाउन हो रहा है। डेफिनेटली पैसा KPIT Tech में भी हम लोग को शिफ्ट होते हुए देखने का मिल सकता है। आप चाहो तो ऐसा भी कह सकते हो, एक दिन में इतनी बड़ी गिरावट नजर नहीं आएगी, बट कलेक्टिवली अगर हम लोग अब चेक करेंगे तो लगभग अभी पाँच दिन की गिरावट तीन परसेंट तक जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो डेफिनेटली हम कह सकते हैं Tata Tech को अच्छा खासा कंपटीशन यहाँ पे मिलते हुए देखने को, तो बैक एंड पे तो पहले से कंपटीशन था, अब तो लिस्टेड एंटिटीज के बीच में भी यह युद्ध हम लोग को देखने को मिल रहा है। बट हाँ, मेरा एक ये बात पक्की है कि Tata Tech को जिसने भी एक्साइटमेंट में खरीदा होगा, हायर लेवल की तरफ तक गया था, चौदह सौ तक गया था, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक बार मैं चेक कर लूँ, येस फिफ्टी टू एक हाई देखिए खरीदा होगा ना, कितने सारे लोग तो खरीद लेते हैं, बट मेरे बोलने से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा बिकॉज वो फोमो का शिकार होते हैं। उनको चाहे चौदह सौ पे मैं खरीदूँ तो अभी चौबीस सौ हो जाए करके, वो तो बिल्कुल नहीं होने वाला है, इमीडिएटली नहीं होने वाला है, भविष्य में हो सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या जो मैं बार बार आपको सिखाता हूँ, यस पोटेंशियल होना चाहिए भाई उस कंपनी में, काबिलियत होनी चाहिए। क्या Tata Tech में वो पोटेंशियल है? हाँ हाँ डेफिनेटली है, मैं कितनी बार बोल चुका हूँ। इसका अर्थ ये नहीं होता है कि भाई वो हर मैच में सेंचुरी लगा दे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आप कह रहे थे विराट कोहली ऐसा अच्छा खेलता है, वैसा अच्छा खेलता है, क्या सर अच्छा खेलता है, अभी तो आउट हो गया। अरे भाई मैं लंबी अवधि की बात करता हूँ, हर कोई हर मैच में सेंचुरी नहीं लगाता है, किसी भी प्लेयर को उठाकर देख लेना, हमेशा एवरेज परफॉर्मेंस देखा जाता है, इसीलिए ये चीज़ को बेसिकली हम लोगों ने समझना होता है। एंड काबिलियत तो इस कंपनी में काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो इसका अर्थ ये नहीं कि आप जब चाहोगे तभी वो भागेगा, हर, हर कोई चाहता है कि मैंने बाय करने के बाद वो भागे, बट असली खेल को समझो मार्केट को, ये वीडियो गेम नहीं है, इसके पीछे बहुत बड़ा बिजनेस है। एंड Tata Tech का बिजनेस भी काफ़ी बड़ा है भाई, कोई मजाक की बात नहीं है, यहाँ पे छोटी मोटी कंपनी नहीं है। तो ये पॉइंट समझ में यहाँ पे आना चाहिए। हाँ आपको टाइम देना पड़ेगा भाई, ये तो अनअवॉइडेबल सर्कमस्टेंसेस है। आप ये नहीं कह सकते कि भाई मुझे फटाक से पाँच दिन में पैसा डबल करके दो, वो तो होने वाला नहीं है। कुछ रूल्स होते हैं भाई बाजार के, उस हिसाब से तो आपको चलना पड़ेगा। हाँ फिलहाल तो हम कह सकते हैं जिन्होंने एकदम फोमो के चलते खरीदा होगा वो तो डिसअपॉइंट हो जाते होंगे, क्योंकि टॉप लेवल से तो हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। और कोई रैंडम बाइंग सेलिंग करनी नहीं होती है। अगर आपको जेन्युइनली लगता है भाई बिजनेस अच्छा है तो फिर आप बने रह सकते हो। आपको लगता है कि भाई बिजनेस खराब है तो फिर जाने का कोई सेंस ही नहीं बनता है। बट प्रॉब्लम यहीं पे आ जाती है, बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि भाई बिजनेस क्या है करके, वो बस ऐसे ही माहौल अच्छा बन रहा है ना, कितने सारे रेलवे स्टॉक्स में भी कितने सारे लोग ऐसे ही निवेश करके बैठ रहे हैं कि बस भाग रहा है ना तो हम भी भागेंगे। तो उनको प्रॉब्लम कब होगी, जब गिरावट होगी तब वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। तो उस कैटेगरी में नहीं आना है, आपको ने प्रॉपरली बिजनेस को समझना है। सारी चीज़ें इंटरनेट के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है भाई। एनुअल रिपोर्ट्स कंपनी के आ जाते हैं, वो आपको पढ़ने पड़ेंगे, कंपनी के क्लाइंट्स को समझना पड़ेगा, एंड फिर आपको समझ में आ जाती है कि कंपनी कितनी बड़ी कंपनी है, ठीक है। तो कंपनी कोई खराब नहीं है, बट येस टॉप लेवल से हम कह सकते हैं अच्छा खासा नौ दस परसेंट की गिरावट भी देखने को यहाँ पे मिली है, बट कंपनी डिसेंट है, लॉस में तो बेचने वाली बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट बात करेंगे अदानी ग्रुप। अदानी ग्रुप से रिलेटेड adani wilmar, ठीक है, इनके नंबर देखने को मिल गए।
रेवेन्यू में सत्रह परसेंट गिरावट है, प्रॉफिट भी डिक्लाइन होते हुए देखने को मिला ईयर ऑन ईयर बेसिस 200 करोड़ का तो है बट 18 परसेंट डाउन है। सो वो तो ऑलरेडी पता है कि इनके दाम भी कट कर दिए जा चुके हैं, तो दिक्कत तो इनके होगी। Then Adani Wilmar की बात करें तो आप सभी लोगों को पता ही है, एक चर्चा काफ़ी हद तक चल रही कि Adani Wilmar में स्टेक सेल करने वाले, जो कि कंपनी के सीएफओ ने भी बोला, ऑफिशियली बोला कि यस हम स्टेक सेल करने वाले, तीन महीने चार महीने का टाइम दीजिए, हम पोटेंशियल बायर ढूंढ रहे करके। बट फिलहाल अभी यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि स्टेक सेल की जो बातें यहाँ पे हो रही है फिलहाल तो होल्ड पे जाती हुई देखने को मिल रही है, मतलब कैंसिल आउट होते हुए देखने को मिल रही है। उसके पीछे का रीजन है प्राइसिंग इशू। क्या ऑफिशियल खबर है अदानी ग्रुप ने बोला है? नहीं। अगर मैं आपके सामने जो भी डेटा अवेलेबल है रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए आप देख सकते हैं, सोर्सेज के जरिए खबरें आ रही है, तो आपको पता ही है फोर्टी फोर परसेंट स्टेक है Adani Wilmar. विलमार एक अलग कंपनी है, अदानी दूसरी कंपनी, आपको पता है इन दोनों का जॉइंट वेंचर हम लोग को देखने को मिल जाता है। तो इसमें अदानी एग्जिट होना चाहते हैं। सो फिलहाल खबर आई थी कि वो एक मल्टीनेशनल एफएमसीजी कंपनी उसके साथ बातचीत करे कि 44% स्टेक वो यहाँ पे बेच देंगे करके। बीच में तो एचयूएल का नाम सामने आया था, देन उसी के साथ साथ आईटीसी का नाम सामने आया था, देन ये भी नाम सामने आया था कि खुद विलमार ही इनका बचा हुआ स्टेक खरीदे करके। बट फिलहाल तो हम कह सकते हैं जो टॉक हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है वो एक्सपेक्टेशन दोनों के मैच नहीं हो रहे, वैल्यूएशन मैच नहीं हो रहा है। यही झगड़ा होता है हमेशा कि अदानी की अगर हम लोग बात करें, रिपोर्ट के जरिए बताया जा रहा है सोर्सेज के जरिए कि वो डील करने के लिए रेडी है promoter, but four billion dollar का वैल्यूएशन चाहिए उनको, जो कि सामने वाली पार्टी उस चीज़ के लिए रेडी नहीं है, वो उसको कम वैल्यूएशन के ऊपर इन चीज़ों के साथ डील करना चाहते हैं। उनको भी पता है भाई अदानी ग्रुप को पैसों की ज़रूरत है, सख्त ज़रूरत है, तो वो तो बिल्कुल भी एग्री यहाँ पे नहीं होगी, जितना हो सके वो नीचे खींचने की कोशिश करेंगे। तो ठीक है, फिलहाल तो हम कह सकते हैं कि ये डील हम लोगों को होल्ड पे जाते हुए देखने को मिले अकॉर्डिंग टू द सोर्सेज और द रिपोर्ट. कंपनी की अगर हम लोग बात करें, नीचे आप देख सकते हो उनको पूछा गया, किसी ने भी रिस्पॉन्ड यहाँ पे नहीं किया, वो करेंगे भी नहीं क्योंकि ये करना गलत रहता है। यहाँ पे जब भी होगा वो ऑफिशियली इन चीज़ों को डिक्लेयर यहाँ पे कर देंगे। सो ये पॉइंट हम लोग को पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे suzlon एनर्जी, चार पाँच परसेंट की तेजी देखने को मिली, सर्किट लग चुका है। रीजन है दोस्तों कंपनी के नंबर अच्छे नंबर देखने को मिल चुके हैं, तो बाजार ने इनको थम्सअप यहाँ पे दिया है। ठीक है, suzlon एनर्जी के साथ साथ ही हम लोगों ने कौन सा दूसरा पेनी स्टॉक यहाँ पे दिखा था, जो कि KPI green energy, जिसने तो मतलब तोड़ फोड़ रिटर्न यहाँ पे दे दिया। आप देख सकते हैं छः महीने में ही डबल, देन साल भर में 300 एंड पाँच साल में तो भाई ना ही गिनो तो अच्छा है, चार पाँच हज़ार परसेंट के रिटर्न देखने को मिल रहा है। एक्सट्रीमली ओवर हिट ये स्टॉक होते हुए देखने को मिल चुका है, बट कंपनी का परफॉर्मेंस ही कमाल का है। ठीक है, देखा था तो 400 करोड़ का इसका मार्केट कैप था, जो कि आज सात हज़ार करोड़ का जा चुका है दोस्तों, सात हज़ार करोड़ प्लस आप ऐसा भी कह सकते हो। ऑब्वियसली मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई मैंने कहा था आप खरीदो करके, हाँ मेरा बस मेरा बताने का मकसद इतना था कि पेनी स्टॉक को तलाश करने से अच्छा ग्रीन एनर्जी में आप ऐसे कंपनीज को तलाश करोगे, चाहे तो एटलीस्ट एक शेयर तो खरीद कर आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आप देख सकते हो कि कंपनी ने क्या परफॉर्मेंस दिखा है। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे पुराने वीडियोस में जो प्राइस है उसके हिसाब से मत जाना, बिकॉज यहाँ पे एक बोनस स्प्लिट भी हो चुका है। सो कॉर्पोरेट एक्शन से सब कुछ यहाँ पे बढ़िया देखने को मिला है, काफ़ी तगड़े रिटर्न्स यहाँ पे बन चुके हैं। देन बात करेंगे दोस्तों तो BLS का जो IPO देखने को मिल रहा है, GMP में काफ़ी बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। पहले तो 100 के आसपास था, अभी 130 के आसपास हम लोग को GMP जाते हुए देखने को मिला। काफ़ी ज़बरदस्त हम लोग को ये IPO में भी परफॉर्मेंस देखने को आपको मिल सकता है। लिस्टिंग गेन भी, मतलब जिनको भी IPO लगेगा भाई उनका तो मतलब लक बहुत ही स्ट्रांग होगा, आप ऐसे कह सकते हैं। देखिए काफ़ी सारे लोग डिसअपॉइंट होते हैं, कमेंट सेक्शन में नाराज़गी जताते हैं सर क्या फ़ायदा IPO में लगा कर। अरे भाई आपका लक का ही इस्तेमाल करना है, ठीक है। अभी आप मतलब बोलते हैं ना अप्लाई करके ही छोड़ना है, लग गया तो लग गया, नहीं लग गया तो नहीं लग गया, क्या करें अभी, ठीक है। आप नहीं लगाओगे तो वैसे भी लगने वाला नहीं, उससे अच्छा लगाई के ही छोड़ दो, ठीक है। ये कोई गारंटी की स्कीम नहीं कि हर किसी को लगता ही है करके, ठीक है। तो एंड अभी काफ़ी लोग यहाँ पे मार्केट में जुड़ चुके, कितने सारे लोग मल्टीपल demat account से अप्लाई यहाँ पे करते हैं, ठीक है। तो बस अप्लाई करना है और क्या है, इतना ही। मैं समझ सकता हूँ फ्रस्ट्रेशन नहीं मिलता है तो भाई मुझे भी नहीं मिलता है, हर वक्त थोड़ी ना हर किसी को मिलेगा, मिठाई थोड़ी ना बढ़ रही है। मिल गया तो ठीक है, नहीं मिल गया तो ठीक है, आगे बढ़ो, दूसरा IPO में ट्राई करो, ट्राई करते ही रहना पड़ेगा, और कोई ऑप्शन नहीं है, कोई जड़ी बूटी नहीं है, कोई शॉर्टकट नहीं है। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी सारी कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।